oladoc YouTube channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाना मत भूलें।
अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम Dr. Humaira Sikander है और मैं Gynecologist हूँ। मैंने एमबीबीएस और एमसीपीएस की डिग्री हासिल की हुई है। MBBS Rawalpindi Medical College में 87 में और एमसीपीएस 2005 में। मैं प्रेजेंटली काम कर रही हूँ Federal Government Polyclinic Hospital Islamabad में एज़ एन एसोसिएट सर्जन और इसके अलावा इंचार्ज हूँ एमसीएच आबपारा में। मेरी सर्विसेज यहाँ पे तकरीबन 28 इयर्स हो गए हैं कि मैं यहाँ पे काम कर रही हूँ और इसके अलावा मैं शाम को Islamabad Medical and Surgical Hospital में भी बैठती हूँ। आज मैं आपको जिस टॉपिक के मुतालिक थोड़ा सा आगाही देना चाहूँगी वो है प्रेगनेंसी में पानी का ज़्यादा होना, जिसे हम कहते हैं polyhydramnios. Polyhydramnios वो कंडीशन है जिसमें बच्चे के इर्द गिर्द पानी नॉर्मल से ज़्यादा हो जाता है और नॉर्मली हम ये देखते हैं कि पानी इंतहाई ज़रूरी चीज़ है जो कि बच्चे के इर्द गिर्द होता है, लेकिन अगर ज़्यादा हो जाए तो उसकी हमें फ़िक्र होनी शुरू हो जाती है कि ये क्यों ज़्यादा है।
पाकिस्तान के टॉप डॉक्टर्स के साथ अपॉइंटमेंट बुक करें, वो भी पेशेंट फीडबैक देखते हुए। लाखों लोगों की तरह पाकिस्तान के सबसे बड़े डॉक्टर नेटवर्क का फायदा उठाएं और आज ही oladoc ऐप डाउनलोड करें। oladoc, डॉक्टर का अपॉइंटमेंट आसानी से।
अब सोच देखने में आया कि इसकी क्या वजूहात हैं। या तो पानी बन ज़्यादा रहा है या पानी एब्जॉर्ब कम हो रहा है। तो हम ये देखेंगे कि पानी बन कैसे रहा है, पानी बनने की वजूहात क्या है। पानी बनने की वजूहात मुख्तलिफ हो सकती हैं। वो ये भी हो सकता है कि फीटल यूरिन यानी कि पेशाब ज़्यादा बन रहा है बच्चे का, या बच्चा जो है वो पानी एब्जॉर्प्शन उसकी कम हो रही है। तो ये वजूहात ढूंढने के लिए हमें बच्चे हम हमें प्रेगनेंसी में देखना पड़ता है। अब पता कैसे चले कि प्रेगनेंसी में इस प्रेगनेंसी में पानी ज़्यादा है? तो ये ऐसे भी हो सकता है कि इंसिडेंटली हम जब एंटीनेटल चेकअप कर रहे हैं, चेकअप करते हुए हमें ये देखा गया कि फंडल हाइट जो है जिसके हम जब चेकअप करते हैं तो वो ज़्यादा नज़र आती है। तो अब क्या वजह है कि ज़्यादा है? जब देखा जाता है तो ट्विन प्रेगनेंसी भी हो सकती है, एक प्रेगनेंसी भी हो सकती है और उसके इर्द गिर्द पानी ज़्यादा हो सकता है। या ऐसा भी हो सकता है कि कोई आपके पास एक ultrasound लेकर आ जाए और वो दिखाए कि ये देखें जी हमने तो ultrasound कराया है, इसमें पानी ज़्यादा है। अब पानी की वजूहात देखने के लिए कि पानी क्यों ज़्यादा है हमें ढूंढनी पड़ती हैं वजूहात। देखा गया कि 50% लोग ऐसे हैं जिनमें कोई वजह सामने नहीं आती, बाकी रह गए बाकी 50%। उन 50% में या तो कोई माँ की वजह है जिसमें पानी ज़्यादा है या बच्चे की वजह है जिसमें पानी ज़्यादा है। माँ की वजूहात जो बहुत मेजर है उसमें शुगर है।
शुगर के होने से, माँ में शुगर में शुगर के होने से पानी ज़्यादा हो सकता है। अब ये है कि या तो मदर पहले से डायबिटिक है, ठीक है, ये हमें देखना है, या ये कि वो इस प्रेगनेंसी में डायबिटिक हो गई है और उसकी फैमिली हिस्ट्री भी डायबिटीज़ की है, जिससे प्रेगनेंसी में इफ़ेक्ट आया है और पानी इसका ज़्यादा हो गया है। फिर ये भी हो सकता है कि उसके ब्लड ग्रुप की इनकम्पैटिबिलिटी हो, ब्लड ग्रुप इनकम्पैटिबल हो तो तब भी पानी ज़्यादा हो सकता है, या फिर कोई इन्फेक्शन हो उसमें भी पानी ज़्यादा हो सकता है, या कोई लिथियम इनटेक, कोई ऐसी चीज़ हो जिसकी वजह से भी पानी ज़्यादा हो सकता है। इसके अलावा ये तो हो गई माँ की वजूहात। बच्चे की वजूहात जिनमें पानी ज़्यादा हो सकता है वो बेशुमार हैं। अगर हम सर से लेके पाँव तक बच्चे को यूँ अलग अलग से देखें तो सर में भी बहुत सारी वजूहात हैं बच्चे की एबनॉर्मेलिटीज़ की, जिनकी वजह से पानी ज़्यादा हो सकता है। मिसाल के तौर पर बच्चे के सर का बड़ा होना, बच्चे के सर का छोटा होना, बच्चे की एबनॉर्मेलिटी, किसी किस्म का ब्रेन का ट्यूमर होना, फिर कार्डियक एबनॉर्मेलिटीज़ जिसके हम कहते हैं दिल की बीमारियाँ, उसकी वजह से भी पानी ज़्यादा हो सकता है। फिर इसोफेजियल एट्रीजिया यानी कि खुराक की वो नाली जो नीचे से आके तंग हो जाए उसकी वजह से पानी ज़्यादा हो सकता है। ये सब वजूहात बच्चे की हैं। इसके अलावा बच्चे के पेट का ना बना होना, जिसको हम एक्सेप्थेल्मोस कहते हैं, उसकी वजह से भी पानी ज़्यादा हो सकता है। इस फिर आगे अगर हम और देखें तो बच्चे की किडनी के ऊपर जो इफ़ेक्ट है, यानी कि पेरी यूरिथ्रल कंस्ट्रिक्शन जो है, उसकी वजह से भी पानी ज़्यादा हो सकता है। और बच्चे में कोई ऐसा टेराटोमा या या स्केलेटल कोई एबनॉर्मेलिटीज़ हों, उसमें भी पानी ज़्यादा हो सकता है। तो ये इस तरह से हम इनको यूँ डिवाइड करेंगे कि बच्चे की प्रॉब्लम्स की वजह से ही पानी ज़्यादा हो सकता है, माँ के प्रॉब्लम की वजह से ही पानी ज़्यादा हो सकता है, और या प्लेसेंटा की प्रॉब्लम की वजह से भी पानी ज़्यादा हो सकता है। तो अब हमें करना क्या है, जब हमारे पास एक मदर एंटीनेटल कराने के लिए आती है और हम ये देखते हैं कि पानी ज़्यादा है, तो हम उसको ये देखने की कोशिश करते हैं कि आया वो माइल्ड है, मॉडरेट है या सिवियर है। माइल्ड हम उसको कहेंगे जो twenty five to thirty centimetre total A F I, यानी कि हम ultrasound के ऊपर जब हम मालूम करते हैं amniotic fluid या पानी कितना है, तो उसको हम कैलकुलेट करके एक फ़िगर में ले आते हैं, यानी कि अगर 25 से कम होगा तो वो नॉर्मल होगा, 25 टू 29.9 होगा तो वो माइल्ड होगा, 30 से 35 होगा तो वो मॉडरेट होगा, और 30 से ऊपर होगा तो वो सिवियर polyhydramnios हम इसको कहेंगे। और इसी तरह से उसकी एबनॉर्मेलिटीज़ रिलेटेड हैं पानी के ज़्यादा होने से। 50% केसेस में तो कोई वजूहात सामने नहीं आती कि उसमें पानी क्यों ज़्यादा है, लेकिन 50% वजह, जैसे मैंने आपको पहले बताया, उसमें या मदर की वजह है या बच्चे की वजह है कि पानी ज़्यादा हो रहा है। अब हमें करना क्या है, अब हमें इन्वेस्टिगेट करना है। मदर के लिहाज से हम उसकी शुगर को देखेंगे कि आया उसकी फैमिली हिस्ट्री में शुगर है, ख़ुद उसको शुगर है, या फिर ये कि वो प्रीवियसली पिछली प्रेगनेंसी में भी डायबिटिक रही है और फिर उसकी शुगर नॉर्मल हो गई, लेकिन इस प्रेगनेंसी में फिर से ज़्यादा हो गई और उसमें पानी ज़्यादा हो गया। इसी तरह से बच्चे के इन्फेक्शन की वजह से भी पानी ज़्यादा हो सकता है, तो हमने बच्चे के इन्फेक्शन को भी देखना है। माँ का हमें ब्लड ग्रुप कराना है, माँ का हमें ultrasound शुगर का सारा स्टेटस करना है, हीमोग्लोबिन ए वन सी जो कि ये बताती है कि पिछले तीन महीने में बच्चे का मदर का क्या स्टेटस रहा है शुगर का, वो हमें कराना है। हमें ब्लड ग्रुप कराना है, हमें कोई इन्फेक्शन अगर कोई है तो उसको हमने रूल आउट करना है। इसी तरह से बच्चे के लिए भी हम एक डिटेल एनॉमली स्कैन करवाना चाहते हैं जो कि 22 वीक्स के ऊपर नॉर्मली होता है और उसमें तमाम डिटेल से बच्चे की स्केलेटल और दूसरी एबनॉर्मलिटीज़ भी देखी जाती हैं और वो भी हमें एड्रेस करनी होती हैं। अब इसका इन्वेस्टिगेशन ना सिर्फ माँ की ज़रूरी है बल्कि बच्चे की भी ज़रूरी है। इन दोनों चीज़ों के साथ हमें मल्टी डिसिप्लिनरी अप्रोच जिसको कहते हैं वो लेके चलना पड़ता है। डायबिटीज़ के लिए हमें डायबिटिक को इन्वॉल्व करना पड़ता है और फीटल प्रॉब्लम के लिए हमें फीटल मेडिसिन को इन्वॉल्व करना होता है, जो कि हमारे साथ इन कोलैबोरेशन चलते हैं और हम एक नतीजे तक पहुंचते हैं। अब polyhydramnios में तो इन्वेस्टिगेशन हो गई सारी, अब हमें मैनेजमेंट क्या करनी है। मैनेजमेंट में ये है कि ये प्रेगनेंसी एक high-risk pregnancy है। इस प्रेगनेंसी को हॉस्पिटल सेटअप में होना चाहिए क्योंकि इसमें ज़्यादा चांसेस नॉर्मल डिलीवरी से ज़्यादा सिजेरियन के भी हैं, इसमें ब्लीडिंग के भी चांसेस ज़्यादा हैं, इसमें मेम्ब्रेन रप्चर होने के भी चांसेस ज़्यादा हैं, इसमें पोस्टपार्टम हेमरेज से कहते हैं डिलीवरी के बाद हेमरेज ब्लीडिंग होती है उसके चांसेस भी ज़्यादा हैं, इसमें ऑपरेटिव डिलीवरी के ज़्यादा चांसेस हैं, इसमें एबनॉर्मेलिटी ऑफ लाई जिसे हम कहते हैं बच्चा उल्टा टेढ़ा तिरछा है उसके चांसेस भी ज़्यादा हैं। इसके अलावा इसमें पोस्टपार्टम इन्फेक्शन और पोस्टपार्टम हेमरेज के भी चांसेस ज़्यादा हैं और सबसे बढ़कर और सबसे पहले बल्कि ये कि कॉर्ड प्रोलैप्स जिसे हम कहते हैं कि मेम्ब्रेन रप्चर हुई और कॉर्ड बाहर पहले आ गई बच्चा पीछे रह गया, ये एक्यूट इमरजेंसी में भी शुमार किया जाएगा क्योंकि इसके साथ ही अगर ये कॉर्ड प्रोलैप्स होती है तो बच्चे के अंदर पैदा होने से पहले ही उसकी डेथ हो सकती है। तो इन सारी चीज़ों को देखते हुए हमें ये कहना पड़ता है कि polyhydramnios यानी कि इंक्रीज़ पानी बच्चे के इर्द गिर्द एक high-risk pregnancy है जिसको एक हॉस्पिटल सेटअप में चेकअप होना, डिलीवर होना ज़रूरी है ताकि माँ और बच्चे को बचाया जा सके और ताकि हम बेटर बेटर एंटीनेटल केयर जो एक माँ को ज़रूरत है और जो पाकिस्तान को ज़रूरत है उसको हम ऑफ़र करें अपने अपने सेटअप पे जहाँ पे हम काम कर रहे हैं, चाहे वो प्राइवेट सेटअप है चाहे वो गवर्नमेंट सेटअप है। आइडेंटिफाई करें जो प्रॉब्लम्स हैं उनको आइडेंटिफाई करें और प्रॉब्लम्स को एड्रेस करें और उनको सॉल्व करें। यही हमारा मिशन होना चाहिए, चाहे हम प्राइवेटली काम कर रहे हैं या हम गवर्नमेंट सेटअप में काम कर रहे हैं। मैं आजकल शाम को फ़ातिमा हॉस्पिटल जो कि Islamabad medical and surgical hospital के नाम से है वहाँ पे काम कर रही हूँ और मेरे टाइमिंग साढ़े सात से साढ़े नौ बजे तक है। अगर आप अपॉइंटमेंट लेना चाहें तो आप यहाँ पे कॉल भी कर सकते हैं Islamabad medical and surgical hospital में। इसके अलावा आप oladoc के थ्रू भी अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। शुक्रिया बहुत बहुत।